नमसकार दोस्तो अपका दोस्तुर इंदर सिंग सट एजुकेशन एप फॉर चैनल पे आपके इस प्लेटफोर्म पे आपका स्वागत करता हूं और इंगलिस का एक और नया कि लेकिए आपके सामने हाजिरूं, आज का हमारा topic है दोस्तो, pronoun, आज का topic है probably pronoun, pronoun का मतलब हूँता शर्व नाम, इंगलिस में बोल दो substitute of noun, कहने का मतलब है noun के स्थान पे जो शब्द काम आते हैं, उनको हम pronoun कहते हैं, ठीक है, तो pronoun है उनके बारे में हम जानेंगे, तो प्रोणाव नें इंगलिस प्रकार होते हैं जिसमें सब्जेक्टीव पजिशीव ऊघैञे और इसके बाद में जो अपना इंडीफिनीट इंडायउं है वह आजाता है फिर्टाचरेव क्रोनाउन नाए जैसे हमने जो टेंस वाले टोपिक में सीखा था कि subject verb man verb object क्या होता है जो starting वाकिए के अंदर क्या जो active रहता है जो active रहता है वह क्या हिंदी में करता कहलाता है और इंग्लिस में क्या कहलाता है subject subject में कौन कौन से आते हैं ही सी आई दे वी यू ठीक है इत्यादी आते हैं ठीक है इसमें यू भी आएगा ठीक है यू आता है तो यह तो उनकी subjective form होगी क्योंकि यह क्या है active है और जो एक्टिव नहीं है मतलब इसके बाद में जो second रूप में रहेगा वह किस रूप में तो देखिए objective में कौन कौन से आते हैं देखिए ऐसे देखिए अगर ही का क्या बनाएंगे ही का क्या बनेगा हिम बनेगा सी का क्या बनेगा सी का हर बनेगा आई का मी बनेगा यू का यू का यू बनेगा और दे का देम बनेगा वी का अस बनेगा यह क्या इनका यह इनका objective प्रोणाउन है जो यह सब्जेक्ट है से मालेजिए इनका अगर हम क्या करें जैसे हम इनको डिवाइड करते हैं रूप इनका जो रूप होते हैं उसको एक्सेंड करते हैं तो यह फूर्म समझे सामने निकल के आती है ठीक है इनके देखिए इनके बाद में हम जो नेक्स्ट सिट पढ़ने वाले हैं वह है पज्जेश्य प्रोनम दोस्तों यह दो चीजका बहुत कोमन यह कोई जानता है खीसी आई यूवी दे जो भी सब्जेक्टीव फॉम सब्जेक्टीव प्रोनाउन होते हैं इनके ज़ो प्रोनाउन को देखिए यहां पे मैंने क्याक्याट किय केड़े किया हैं लेकिन दिखी समय हिज हर माईय यहफिआ यह रहर होता है हर्श होता है माइन होता है यह यह उपसित सोगा तो इनको इसमें आएं और लग जाएगा ठीक दोस्तो तो इनको हम तहां da ले कहां यूज ले आज je relative pronoun objective pronoun और अपना पजेशी exempt heroin हम फोकस करेंगे कि इन्हेश्व के साथ चाहिए हमें BishopALI के साथ में समझते हैं कि सब्जेक्टिव प्रोणाउन क्या होता है objective pronoun क्या होता देखिए इसमें एक हिंदी के बाग कि है रेखा आपके साथ है तो इसका इंग्लिश translate करते हैं लेकिन इंग्लिश ट्रांसलेशन करने से पहले हम यह देखते हैं सब्जेक्ट कौन सा है और उसके यहां क्या होगा बाकि सब्जेक्ट हो जाएगा धक्राया एक सब्जेक्ट होताय है कि दो डीका तो रेक टो रेक चीच विद्ञीँ देखिए इसमें जो intent ठी तो यू का क्या होता है order year और यू योवर और यू यह इनकी फॉर्म होती यह सब्जेक्टीव ओगए यह सब्जेक्टीव हो गया यह हो गई और यह ओगई ओगी ओप्जेक्टीव फॉर्म यहां पर आ गई है समझ गया हूंगे एक बार फिर्चे समझाता हूं कि रेखा आपके साथ है रेखा इस विड यू तो रेखा क्या है इसमें सब्जेक्ट फॉर्म है बाकिया दर्स क्या है यह अबजेक्टिव फॉर्म में हैं अबजेक्टिव फॉर्म में क्योंकि रेखा इसमें क्या है करता है सबजیک्ट है और सबजेक्ट के बाद में जो बचा है देखे इसमें हमें इसे फोकस करना है तो यह कुन सी फोम है यह सबजेक्टीव फोम तो रहेगी नहीं अगर अगर हम देखें करने हिंदी वाकिया में देखे जो आप का वर्ड है उसके सब्जेक्टिव होता है और उसमें क्या बजगया लाइसमें यूंबजगया इसका डीव पजेक्टिव होती है तो इस देखिए राम उसके साथ है राम उसके साथ में मैंने यहां राम को थोड़ा इंगीरिस नहीं लिख़ा है कि यह थोड़ा पैचान सकें कि subjective objective form क्या है और objective form क्या है तो राम उसके साथ है राम इसके साथ है उसके मतलब क्या है अगर सी और सी हमें किस में देखना सी में और ही में हमें देखना है कौन किसके साथ है तो यहां पर कौन है यहां पर क्या है ही आएगा सी आएगा तो यहां पर देखिए जो ही है उसका form हमें देखना पड़ेगा ही ही और हिम ठीक है यह तीन हो गए ही हो गया subjective और ही है ही हो गया possessive और him हो गया objective तो हमें कौन सी formula क्या नहीं थी objective तो objective आ गई तो मलब objective form का प्रियोग ऐसे होता है next chapter देखते हैं इसमें देखिए इसमें हमने लिया है जो I है उसका use लिया देखिए बहुत सबसे important है मैं आपको यह चीज दिखाऊंगा कि इसमें माई का प्रियोग करते हैं माई सेल्फ का माई का इनका प्रियोग कहां करते हैं किस तरह से किया जाता है आप एक बार example देखिए यह मेरी पुस्तक है यह मेरी पुस्तक है this is my book देखिए यह माई है यह भी अधिखार को बताता है इनका मतलब मेरा होता है मेरे मेरी माई का मतलब मेरा यह मेरी होता है लेकिन difference क्या है देखिए यह अधिकार को बताता है और यह संपुन अधिकार को बताता है कि complete right है मेरा यह किया है ? यह यह है को बताता है और यह है रइड को बताता है देंखे वाक्य से हम समझते हैं जो एक्जामपल दिए उससे हम THIS का सम्मझत किस का समंध्स यह केवल क्या बता रहा है यहां पे राइट बता रहा है केवल अधिकार बता रहा है अब नेक्स्ट वाले में देखिए हम सेकंड जो स्टेटमेंट है उसमें देखते हैं यह पुस्तक मेरी है देखिए यह जो अब ध्यान दीजिए वाक्य सेम सा लग रहा है लेकिन सेम नही अब ये और पुस्तक, ये पुस्तक किस में है, ये सब्जेक्टिव फॉम में है, किस में है, सब्जेक्टिव फॉम में है, दोस्तो, इस बात पर ध्यान देना, फर्स्ट वाले में उब्जेक्टिव फॉम में थी, सेकिंड वाले में ये सब्जेक्टिव फॉम में है, तो बी फोम जो भी सब्जेक्टवी फोम आती है जीस चीज़ एसे मालिजे में जिस चीज़ पे अधिकार बता रहा है वह सब्जेक्ड के तुरणत बाद आती है तो आपको क्या प्रियों करना पड़ेगा आपको देखेज्व मैंने पजेशिव लिखा था जो मैंने पजेशिव फोर्म लिखी है आप थोड़ा सा इस पर गोर फरमाईए कि मैंने इसमें वन और नंबर टू लगा के रखा है वन देखिए एक तो जो पजेशिव प्रोनाउंस होते हैं यह वन है और यह है टू अगर केवल आपको राइट बताए केवल आपको राइट बताए तो आपको क्या जो यह फस्ट वाली जो लन है याद करने के तरीके से बता रहा हूं यह आपको कामल लिकिन एक नबर आपको कामे लेना लेकिन अगर आपको वो deep right बताए deep right का मतलब subject के तुरंथ बाद जिस चीज पे जिस object पे उसका right है जिस object पे वो अपना right बता रहा है वो subject के तुरंथ बाद आए कैसे देखे इसमें देखिए यह जो बता रहा हूं आपको देखिए यहां यह ओब्जेक्ट रूप में है यह बाद में आया है लेकिन यहां देखिए यह सब्जेक्ट है इसके तुरंद बाद में क्या गया जो राइट वाला ओब्जेक्ट आ गया तो यहां यह पुस्तक इसको हम complete subject मानेंगे क्या में तो पुझेसिव रिफचेंट आनदर है कि यहां दूपorde मृता है यह अ किन चीज उती है यए तीन को सब्सक्रीट करना होगा दिसे अग्तकर तो मुझे के लिए माई का मृत करना यह द१ यह चीज़ए उत्यट करना है यह कुछ हुआगा इस यह शाईद आपको clear हो गया होगा तो थीन टोपिक से हैं hindsight 4 प्रोनाउन कांट के वो क्लियर किये हैं सब्जेक्टि और पेज़एशी प्रोनाम इसके बाद नेक्सट वाले हम जो चूर हैं वह में ज़ी जाइब नेक्सर्ड वीडियो और एकजांप उसमें यह आये हुए हैं और अधीक तर दोस्तों इसमें जो पता सभी को है कि सब्जेक्टिव औब्जेक्टिव जो या पजेश्यू तो प्रोनावन कौन चे सभी को पता है लेकिन उनको पुट करने का तरीका नहीं पता किसको कहां पुट करना है सब्जेक्ट के तुरंद बात आपको जल्द मिल जाए ओके दोस्तों थेंक्स पूर ओचिंग इस वीडियो